अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बनाएँगे झटपट बनने वाली bharva karela. इस तरह बनाइए दोस्तों, बहुत जल्दी बन जाता है और लास्ट तक के वीडियो में बने रहिएगा। यहाँ पे दोस्तों एक बार कटा हुआ प्याज ले ली हूँ, आधा किलो karela है, ये देसी karela है। इसे मैं दोस्तों करेले को बीच में से कट करके सभी बीज को मैं निकाल ली हूँ। इसे मैं अच्छे से धुल के साफ़ कर ली हूँ। बीज को करेले को मैं अलग रख ली हूँ, हमें यूज करना है करेले के बीज को। तो प्याज को दोस्तों ज़्यादा बारीक कट कर लेना है, एक प्याज है ये। अब गैस को मैं चालू कर लेती हूँ, तावा रख देती हूँ। तावा जब गर्म हो जाए तो इसमें हम चार सूखी लाल मिर्च डाल देते हैं, दो आड़ी लहसुन, लहसुन का छिलटा मैं नहीं निकाली हूँ, और लहसुन और सूखे लाल मिर्च को हम अच्छे से भून लेंगे। सूखे लाल मिर्च और लहसुन दोस्तों अच्छे से भुन गया है। जब इस तरह हो जाए तो इसमें हम डाल देते हैं धनिया, अक्खा धनिया है ये। तो इसे भी लहसुन मिर्चे में और धनिया डाल के अच्छे से भून लेंगे। अगर दोस्तों धनिया नापेंगे तो इसी चम्मच से एक चम्मच है ये, एक बड़े चम्मच। तो धनिया को भी दोस्तों हम अच्छे से भून लेते हैं। मसाले को दोस्तों ज़्यादा नहीं भूनना है, नहीं तो इसकी खुशबू चले जाएगी, इसलिए हमें इसे परफेक्ट भूनना है मसाले को। तो दोस्तों सभी मसाले को मैं अच्छे से भून ली हूँ, आप देख सकते हैं अच्छे से कलर आ गया है। तो इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। मसाले से दोस्तों बहुत अच्छी खुशबू आती है और ये बहुत टेस्टी बनता है, बहुत कम समय में बनता है। तो दोस्तों सभी मसाले को मैं निकाल ली हूँ। आधा चम्मच अजवाइन है, आधा चम्मच मंगरैल है, आधा चम्मच जीरा है, एक बड़े चम्मच सौंफ है। सौंफ मैं थोड़ा ज़्यादा ली हूँ। इन सभी मसाले को मैं तावा में डाल देती हूँ। गैस को मैं बंद कर दी हूँ, तावा ज़्यादा गर्म हो गया है। तो इन सभी मसाले को हम अच्छे से भून लेंगे। तो दोस्तों सभी मसाले को मैं अच्छे से भून ली हूँ। इन सभी मसाले में से दोस्तों बहुत अच्छी खुशबू आती है। तो इन सभी मसाले को मैं निकाल लेती हूँ भुने हुए मसाले में। ऐसे हम फैला देंगे ताकि मसाला सभी अच्छे से ठंडा हो जाए। इन सभी मसाले में मैं डाल देती हूँ चार से पाँच आम की खटाई। आम की खटाई से बहुत अच्छा टेस्ट रहता है। तो मसाले में डाल देती हूँ। इन सभी मसाले को हम पीस लेंगे।
तो लीजिए दोस्तों, मैं सभी मसाले को पीस ली हूँ। इसे मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ। करेले के बीज को भी दरदरा सा मैं पीस ली हूँ। तो बीज को भी हम मसाले में रख लेंगे। तो सभी बीज को मैं रख ली हूँ मसाले में। बारीक कटा हुआ एक प्याज भी डाल दी हूँ। इसमें मैं डाल देती हूँ स्वाद अनुसार नमक, दो चम्मच कच्चे सरसों का तेल इसे हम अच्छे से कर देंगे मिक्स। अब दोस्तों इसमें हम डाल देते हैं दही, दो चम्मच। दही ज़रूर डालिएगा, बहुत अच्छी बनती है दोस्तों, बहुत अच्छा लगता है खाने में, बहुत टेस्टी लगता है। तो दही डाल के हम सभी मसाले को अच्छे से कर दी हूँ मिक्स। अब हम करेले में भर लेंगे। तो मसाला दोस्तों हो गया है तैयार। तो करेले में इसे हम मसाले को भर लेते हैं। ये देसी karela है, इसलिए दोस्तों ये छोटे छोटे करेले हैं। तो इसी तरह हम करेले में मसाले को भर लेते हैं सभी करेले में। बहुत आसानी से भर जाता है दोस्तों मसाला, आपको मैं दिखा देती हूँ। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से भर गया है। तो हम सभी करेले में भर लेते हैं। तो सभी करेले में मसाले भर ली हूँ, ये लास्ट है तो इसमें भी हम भर लेंगे। थोड़ा सा मसाला बच गया है दोस्तों, तो मसाले को हम फेंकेंगे नहीं, मसाला हम यूज करेंगे। तो सभी करेले को दोस्तों हम गैस चालू करके कुकर रख दी हूँ। कुकर में हम डाल देते हैं तीन बड़े चम्मच तेल, कच्चे सरसों का तेल है। तो सभी करेले को हम तेल में डाल देते हैं। तो दोस्तों मैं सभी करेले को डाल दी हूँ। चैनल पे नए हैं, वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगे तो लाइक subscribe ज़रूर करिएगा। और इस तरह भरवा karela ज़रूर बनाइएगा, जो नहीं खाते उन्होंने भी खाना पसंद करेंगे, इतना ये टेस्टी बनता है। तो सभी karela डालने के बाद ऊपर से हम मसाला डाल देंगे। आज को मैं स्लो कर दी हूँ इसे दोस्तों, स्लो आंच पे पकाना है। अब कुकर का हम लगा देंगे ढक्कन, सीटी नहीं लगाना है, इसे हम दो मिनट पकने देंगे स्लो आंच पे। तो दोस्तों दो मिनट हो गया है, तो इसे हम चेक कर लेंगे। तो पीछे के तरफ दोस्तों ये हल्का पक गया है, तो इसे हम पलट देते हैं करेले को। आप देख सकते हैं पीछे की तरफ हल्का पक गया है, तो इसे मैं पलट देती हूँ।
सभी करेले को दोस्तों मैं पलट दी हूँ। अब हम फिर से कुकर का ढक्कन लगा देंगे। इसे दोस्तों एक दो दो मिनट पे इसे चेक करते रहना है, सीटी नहीं लगाएँगे। तो इसे दोस्तों मैं फिर से दो मिनट के बाद चेक कर रही हूँ। इसे दोस्तों उलट पलट के अच्छे से पकाना है। पाँच से छः मिनट लगता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो इसे हम दोबारा पलट देंगे। स्लो आंच पे पकाइएगा दोस्तों, अगर फुल आंच पे पकाएँगे तो मसाला जल जाएगा। तो इसे हम कुकर का ढक्कन फिर से लगा देते हैं। तो दोस्तों गैस को मैं बंद कर दी हूँ, कुकर का ढक्कन हम हटा दी हूँ। आप देख सकते हैं मसाला बिल्कुल भी नहीं जला है। अब करेले भी अच्छे से पक गए हैं। तो इस तरह बनाइए दोस्तों, बहुत जल्दी झटपट में भरवा करेला बनके तैयार हो जाता है और बहुत टेस्टी बनता है, खाने में मज़ा ही आ जाता है। तो हम करेले को निकाल के चेक कर लेंगे कि अच्छे से पका है कि नहीं। तो दोस्तों करेले अच्छे से पक गया है, आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से पक गया है। तो हम दोस्तों करेले को निकाल लेते हैं। करेले दोस्तों रोटी के साथ खाइए, दाल चावल के साथ खाइए, बहुत टेस्टी लगता है। करेला बहुत फ़ायदा करता है दोस्तों, करेला ज़रूर खाना चाहिए। तो सभी करेले को मैं निकाल ली हूँ। अगर दोस्तों वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगे तो लाइक subscribe करिएगा, शेयर करना मत भूलिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।